हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद शफीक, आप देख रहे हैं MD Plus YouTube channel. तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं आप ok Credit एप्लीकेशन से ok loan कैसे अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ok Credit एप्लीकेशन में loan लेने के लिए बस आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए और आपको अपनी सेल्फी अपलोड करनी पड़ेगी। इसी के बेस पे आपको loan मिल जाएगा। Ok Credit में आपको एक लाख रुपए तक का loan मिलता है। तो अगर आप ok Credit se loan लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखते रहिए। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि अभी आप देख सकते हैं, जैसे ही हमने यहाँ पे ok loan पे क्लिक किया तो हमारे सामने यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पे लिखा हुआ है गेट Loan अप टू एक लाख रुपए। जी हाँ दोस्तों, अभी मैं चाहूँ तो यहाँ पे एक लाख रुपए तक का loan अप्लाई कर सकता हूँ। नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है get loan amount in bank in just two minute. जी हाँ दोस्तों, ये जो पैसा है बस केवल दो मिनट के अंदर मैं अपने बैंक में ट्रांसफ़र कर सकता हूँ। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं लिखा हुआ है नो कोलैटरल रिक्वायर्ड। यहाँ पे लिखा हुआ है two minute quick loan process. यहाँ पे लिखा हुआ है अस्सी percent approval rate so far. यहाँ पे अगर हम नीचे देखें तो इनके कुछ लैंडिंग पार्टनर हैं जिनके थ्रू आपको loan मिलता है। चार इनके लैंडिंग पार्टनर हैं। तो अभी हमें loan को अप्लाई करने के लिए करना क्या होगा, यहाँ पे हमें इस बॉक्स पे टिक लगा देना है। तो दोस्तों अभी इसके आगे का जो भी प्रोसेस है मैं यहाँ पे दूसरे मोबाइल से वीडियो रिकॉर्ड करूँगा तभी दिखा पाऊंगा, क्योंकि ok Credit में स्क्रीन रिकॉर्ड करने का परमिशन नहीं है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों हम यहाँ पे अप्लाई फॉर loan पे क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे अप्लाई फॉर loan पे क्लिक कर देते हैं और उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है गिव परमिशन, तो यहाँ पे मैं परमिशन को अलाउ कर देता हूँ। तो देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। यहाँ पे लिखा हुआ गेट Loan अप टू एक lakh by lender in two minute सौ परसेंट डिजिटल प्रोसेस। तो यहाँ पे स्टेप बताया गया है। पहला स्टेप है यहाँ पे business detail required by lender to offer loan. दूसरा है यहाँ पे PAN card required by lender to offer loan. तीसरा है यहाँ पे Aadhaar verification required by lender to offer loan. उसके बाद है यहाँ पे get your money, check loan detail and bank detail, sign in agreement and get the loan amount. तो ये सारी चीजें हमें पढ़ने के बाद नीचे यहाँ पे हमें कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं हमारे सामने यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आ चुका है। अभी यहाँ पे हमसे हमारे बिजनेस की डिटेल पूछी जा रही है। ठीक है, तो देख सकते हैं यहाँ पे मेजर एक्टिविटी ऑफ यूनिट में हमारा यहाँ पे सर्विस एंड ट्रेडिंग सेलेक्ट कर लिया गया है ऑटोमेटिक। बिजनेस कैटेगरी में सर्विस यहाँ पे ऑटोमेटिक हमारा ले लिया गया है। वैसे यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन है, आप जो भी चाहें यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आता है यहाँ पे नंबर ऑफ एम्प्लॉय। आपके शॉप पे अगर आपकी कोई दुकान है या शॉप है तो वहाँ पे कितने एम्प्लॉय काम करते हैं, तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे फिल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे दो कर देता हूँ।
अभी यहाँ पे पूछा जा रहा है दोस्तों सोशल कैटेगरी, आपकी जो भी कैटेगरी है, आप एससी हैं या फिर एसटी हैं या ओबीसी हैं या जनरल हैं, जो भी हैं आप अपने हिसाब से यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये सारी चीजें फिल करने के बाद हमें यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो हमारा पैन कार्ड है वो ऑटोमेटिक फिल हो चुका है। यहाँ पे हमारी डेटा भी ऑटोमेटिक फिल हो चुकी है। अगर आपकी डिटेल यहाँ पे ऑटोमेटिक नहीं आती है तो अपना PAN number, date of birth यहाँ पे आप मैनुअली फिल कर सकते हैं। तो ये डिटेल फिल करने के बाद हमें यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो अभी दोस्तों यहाँ पे हमें अपना आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पे हमें अपना फादर नेम डालना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हमें अपनी सेल्फी अपलोड करनी है, क्लिक सेल्फी। तो दोस्तों अभी यहाँ पे हमने सेल्फी खींच लिया है, मैं इस बटन पे क्लिक करता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे आधार नंबर, फादर नेम और सेल्फी हमारी यहाँ पे अपलोड हो चुकी है। अब यहाँ पे हमें गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। ओटीपी आ चुका है, मैं यहाँ पे फिल कर देता हूँ। दोस्तों ओटीपी फिल करने के बाद हमें यहाँ पे इस बटन पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं, मुझे यहाँ पे दो अमाउंट ऑफर किया गया है, एक है पच्चीस हजार एक सौ का, एक है पचास हजार रुपये का। तो इन दोनों अमाउंट में से एक अमाउंट मैं अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकता हूँ। तो देख सकते हैं अगर हम यहाँ पे पच्चीस हजार एक सौ की बात करें तो जो हमारी इंस्टॉलमेंट टाइप होगी वो होगी डेली, यानी कि जो हमारी रीपेमेंट होगी, जो हमारी ईएमआई कटेगी वो डेली बेस पे कटेगी, ठीक है। अभी हम बात करते हैं यहाँ पे लोन ऑफर की। तो देख सकते हैं लोन अमाउंट है यहाँ पे पच्चीस हजार एक सौ रुपये। यहाँ पे प्रोसेसिंग फी लगाई जा रही है जो कि चार परसेंट के हिसाब से एक हजार चार रुपये है, ठीक है। यहाँ पे अट्ठारह परसेंट जीएसटी लगाई जा रही है जो कि है एक सौ इक्यासी रुपये। दोस्तों जो हमारे बैंक अकाउंट में अमाउंट ट्रांसफर किया जाएगा वो है तेईस हजार नौ सौ पंद्रह रुपये। अगर हम यहाँ पे इंटरेस्ट रेट की बात करें तो यहाँ पे तेरह सौ रुपये का टोटल इंटरेस्ट लग रहा है। दोस्तों जो हमारे लोन का टेन्योर है यानी कि ड्यूरेशन अट्ठासी दिन का यहाँ पे दिया गया है। अगर हम यहाँ पे रीपेमेंट की बात करें तो छब्बीस हजार चार सौ रुपये हमें यहाँ पे टोटल रीपे करना पड़ेगा। यहाँ पे जो हमारी डेली इंस्टॉलमेंट कटेगी यानी कि जो हमारी डेली की ईएमआई कटेगी वो होगी तीन सौ रुपये, यानी कि पर डे हमारा तीन सौ रुपये यहाँ पे कटेगा, ठीक है। अब चलिए हम यहाँ पे जो पचास हजार का अमाउंट है उसके ऊपर बात कर लेते हैं।
अगर हम यहाँ पे पचास हज़ार के अमाउंट की बात करें तो यहाँ पे भी जो हमारी ईएमआई कटेगी, जो इंस्टॉलमेंट कटेगी, वो डेली बेस पे कटेगी। loan अमाउंट है यहाँ पे पचास हज़ार रुपये। यहाँ पे प्रोसेसिंग फ़ी लगाई जाएगी तीन परसेंट के हिसाब से, जो कि बनेगा पंद्रह सौ रुपये। यहाँ पे अट्ठारह परसेंट जी एस टी लगाई जा रही है, जो कि है दो सौ सत्तर रुपये। जो बैंक अकाउंट में अमाउंट ट्रांसफर किया जाएगा वो है अड़तालीस हज़ार दो सौ तीस रुपये। अगर हम यहाँ पे टोटल इंटरेस्ट की बात करें तो यहाँ पे पाँच हज़ार दो सौ रुपये का इंटरेस्ट लग रहा है। यहाँ पे अगर हम टेन्योर की बात करें यानी कि ड्यूरेशन का, तो यहाँ पे एक सौ चौरासी दिन का यहाँ पे हमें टेन्योर दिया जा रहा है। अगर यहाँ पे हम टोटल रीपेमेंट की बात करें यानी कि हमें कितना टोटल रीपेमेंट करना पड़ेगा तो वो बनेगा पचपन हज़ार दो सौ रुपये। अगर हम यहाँ पे डेली इंस्टॉलमेंट की बात करें तो तीन सौ रुपये डेली हमें यहाँ पे देना होगा, यानी कि तीन सौ रुपये डेली हमारा यहाँ पे कटेगा।
दोस्तों अगर हम बात करें इस पैसे को बैंक में ट्रांसफ़र कैसे करना है, तो नीचे हम यहाँ पे जैसे ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे हमसे यहाँ पे बैंक की डिटेल पूछी जाएगी। जैसे ही यहाँ पे बैंक की डिटेल देने के बाद हम सबमिट करेंगे, यहाँ पे हमें एग्रीमेंट साइन करना पड़ेगा। दोस्तों एग्रीमेंट साइन करने के बाद जैसे ही हम सबमिट करेंगे, जो पैसा है वो हमारे अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा। दोस्तों मुझे यहाँ पे loan की रिक्वायरमेंट नहीं है, इसी वजह से मैं यहाँ पे पैसे को बैंक में ट्रांसफ़र नहीं कर रहा हूँ। अगर मैं पैसे को बैंक में ट्रांसफ़र करूँगा तो फालतू में मुझे यहाँ पे इंटरेस्ट पे करना पड़ जाएगा। लेकिन अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं यहाँ पे पैसे को बैंक में ट्रांसफ़र करके दिखाऊं तो कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर ज़्यादा कमेंट आएगा तो मैं पैसे को बैंक में भी ट्रांसफ़र करके दिखाऊंगा। तो जैसे कि आपने इस वीडियो में देखा, हमने आपको बताया कि आप ok Credit एप्लीकेशन से ok loan कैसे अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ok loan लेने के लिए आपके पास केवल पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, इसी के बेस पे यहाँ पे मिल जाता है। जैसे कि आपने देखा, केवल यहाँ पे पैन कार्ड आधार कार्ड के बेस पे loan को अप्लाई किया है और मेरा loan यहाँ पे अप्रूव भी हो गया है। तो दोस्तों बस आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ जो कुछ हमने आपको बताया है आप समझ गए होंगे। फिर भी अगर आपका कोई भी डाउट है या कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, उसका रिप्लाई मैं आपको दे दूंगा। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।